क्या हाल है भाई लोग, कैसी चल रही है पढ़ाई? चलो देखो, एक चैप्टर है, चैप्टर का टॉपिक है REFRACTION. अब what do you mean by refraction of light? तो मैं आपको बता दूं, एक ऐसे फिनोमेना जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम तक ट्रेवल करती है तो वो अपने रास्ते से भटक जाती है। अब कैसे भटकती है? तुम्हारी तरह बिल्कुल, इधर से उधर, इधर से उधर, देखते हैं ना। तो क्या बोलता है, इसको अगर डिफाइन करें तो क्या बोलता है, phenomena bending of light, bending of light when it passes from one transparent medium यार, medium to another. Writing तो एक खराब है, टेंशन नहीं, लेकिन सारी चीजें मैं आपको समझा दूंगा ना, यहाँ पे तो समझना है, ठीक है। नोट डाउन करने वाला रहेगा तो आप नोट डाउन कर लेना। तो बोल रहा है कि ऐसी फिनोमिना लाइट की जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम तक पास होगी, ट्रांसपेरेंट मीडियम होना चाहिए, जैसे कि एयर, लिक्विड या फिर कोई सॉलिड होगा जो ट्रांसपेरेंट होगा, तो अपने रास्ते से भटक जाता है। बोले कैसे? तो चलो यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं what do you mean by medium. तो मीडियम एक वो जगह है, क्या बोलता है, पाथ ऑफ लाइट ट्रेवल। बोले जिस पाथ पे लाइट ट्रेवल करेगी, तो मीडियम को अगर आप देखोगे तो आपको मिलेगा एक गैस जिसको हम लोग बोलेंगे एयर, दूसरा मिलेगा आपको लिक्विड जैसे कि वाटर, और तीसरा मिलेगा आपको सॉलिड जैसे कि कोई ग्लास ले लेते हैं, ठीक है क्या। अब लाइट रे कभी एयर से लेके ग्लास तक ट्रेवल करेगी या लिक्विड तक ट्रेवल करेगी तो क्या होने वाला है, हमको उसकी बात करनी है। बात समझ में आ रहा है? इसको एग्जांपल लेके अगर हम समझे तो मैंने कहा चलो एक मीडियम ले लिया मैंने, यहाँ पे एक रेयरर मीडियम की बात करना है और यहाँ पे डेंसर मीडियम की बात करना है। रेयरर मतलब थोड़ा खाली, थोड़ा खाली खाली, और ये इसका मतलब थोड़ा भरी भरी। अब समझ रहे हो ना, एयर रेयरर है as compare to dense, dense समझ रहा है। अब यहाँ पे मैंने क्या बोला कि लाइट रे मैंने क्या करा, यहाँ पे इंसिडेंट करा, कोई भी लाइट रे आई तो सबसे पहले आप क्या बोलोगे इसको, इंसिडेंट रे। ऑब्वियसली इसको हम लोग बोलेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंस। और ये जो होगा ना, पता है क्या होता है, अगर खाली जगह से भीड़ भाड़ में अगर हम मेले में ठेला मतलब धकेला, तो हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा ऐसा ऐसे होके चलते हैं, ठीक है क्या, मतलब थोड़ा कॉन्ट्रैक्शन होके चलते हैं। तो हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, ये एंगल ऑफ REFRACTION, इसको हम बोलेंगे रिफ्रैक्टेड रे, ठीक है, यह आई एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये angle of refraction. Actual path क्या है इसका, ऐसे, वही तो तुम लोग पढ़ना है तुमको, लेकिन तुम पढ़ते कहाँ हो, मोबाइल चलाते हो, बाकी चीजों में ध्यान बांट देते हो, तो इसको उधर डाइवर्ट हो गया क्या यहाँ पे, तो इसी को बोलते हैं REFRACTION. अपने एक्चुअल पाथ से ये भटक गया, तो REFRACTION ये कहता है when light ray travel one medium to another medium then it deviate from its original path. ये बात हो गया क्या, तो ये हो गया आपका रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ अगर आप जाएंगे तो आप यहाँ पे मेरी बात सुन लो, अगर light ray goes rarer medium R to D then it bent toward normal. अरे तुम लोग नॉर्मल की तरफ होकर जाओगे ना, ठीक है। अब सेकंड केस की अगर मैंने बात करी तो मैंने बोला वही ये नॉर्मल है आपका, यहाँ देखो ये इंसिडेंट रे आई हो गया आपका, ये आपका नॉर्मल हो गया। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, मतलब भीड़ भाड़ से मेले से निकल गए हम लोग और क्या रास्ता खुला मिला तो अपन आराम से चल सकते हैं। तो ये हो गया आपका एंगल are, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये एंगल ऑफ REFRACTION, ये हो गया आपका इंसिडेंट रे, ये रिफ्रैक्टेड है। देखो दूर गई क्या, तो मैं बोलूं यहाँ पे light ray goes rarer medium to denser medium then it away from normal. ये टुवर्ड नॉर्मल था, टुवर्ड नॉर्मल, टुवर्ड नॉर्मल, ये अवे फ्रॉम नॉर्मल। एग्जाम्पल, अगर लाइट रे को मैं एयर से लेके लिक्विड पे ट्रेवल करा रहा हूँ तो एयर हो गया रेयरर और वाटर हो गया आपका डेंसर। ये तरीका आपको याद रखना पड़ेगा, ये चीज आपको याद रखना ही है कि याद क्या रखना है, समझने वाली बात है, ठीक है। अब जब ये बात हो जाता है ना तो हमारे पास कुछ लॉज आते हैं। रिफ्लेक्शन तो पढ़ा ही है, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, उसी तरह होता है लॉज ऑफ REFRACTION. अब लॉज ऑफ REFRACTION की बात करेंगे तो दो लॉज होता है। एक लॉज तो बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बोलेंगे हम लोग कि इंसिडेंट रे, ये बकवास क्यों लिख रहा हूं मैं, इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे, बच्चों को पता है रिफ्रैक्टेड रे ऑन एंड नॉर्मल। क्या बोल रहा हूं, नॉर्मल जो all in same plane यार, या सेम पॉइंट बोल दो, सब कहाँ रहेंगे, एक ही पॉइंट पे रहेंगे जो आपको दिख रहा है, इंसिडेंट रे ये सब, ठीक है क्या। Second that is the most important की बात करते हैं क्योंकि यहाँ से न्यूमेरिकल बैठता है। अब ये क्या बोलता है कि बोले साइन एंगल ऑफ इंसिडेंस, इसको नोट डाउन करने वाली बात है, इंसिडेंस एंड ऐसा sorry ratio of Ratio of sine angle of incidence and sine angle of refraction, sine angle of refraction is always constant for a given medium या मीडिया। नहीं समझ में आया, हम देखते हैं। देखो मैंने क्या बोला कि मैंने क्या एक मीडियम लिया जहां पे लिया यहाँ पे एयर रेयरर मीडियम है और यहाँ पे आपका डेंसर है। मैंने इसको बोल दिया एयर है, एयर से कहाँ जा रहा है, ये वाटर की जा रहा है, या फिर मीडियम 1 2 लेके मीडियम 2, इस तरीके से मैं बात कर सकता हूँ। जब लाइट रे यहाँ पे आएगी तो इंसिडेंट रे आपका एंगल आई हो गया। अब मान लीजिए कि रेयरर टू डेंसर जा रहा है तो टुवर्ड नॉर्मल, ये हो गया आपका आर, ठीक है। तो ये बोलता है कि यहाँ पर ऑलवेज कांस्टेंट जो होगा इसी को हम लोग बोलते हैं SNELL'S LAW. अब ये SNELL'S LAW क्या होता है, बहुत अच्छी बात कहता है, बोले साइन एंगल ऑफ इंसिडेंस, इसका मतलब sine I, sine angle of incidence और साइन एंगल ऑफ REFRACTION, ये r is equal to constant, और इसी कांस्टेंट को हम लोग बोलते हैं म्यू, जिसका नाम है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। बहुत काम की चीज है ये न्यूमेरिकल के लिए। तो sine I by sine R is equal to mu, इसको हम लोग बोलते हैं SNELL'S LAW. अब म्यू का जो नाम है उसको हम लोग बोलते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। बच्चों को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब समझ नहीं आता है, इसका मतलब यह है कि जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम की तरफ जाएगी तो अपने रास्ते से कितना भटकेगी, कितना डेविएट होगी, कितना बैंड होगी। बात समझ में आ रहा है। अब इसको लिखें कैसे, लाइट रे कहां से कहां जा रही है, एयर से लिक्विड जा रही है, लिक्विड से एयर जा रही है, या वाटर से ग्लास जा रही है, किस कदर जा रही है, आपको सारी बात करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर इसको लिखने का तरीका यह है कि अगर मैं गया रेयरर मीडियम से लेके डेंसर मीडियम तक गया, देखो ये पाथ रेयरर मीडियम से कहां गया, डेंसर मीडियम तक, तो इसको हम लिखेंगे sine I by sine R, ठीक है क्या। इसका मतलब जो होता है ना, इसको हम कैसे पढ़ते हैं, या फिर और मैं आप इस लिख लो, 1 मीडियम टू 2 गए हम लोग, तो क्या लिखेंगे sine I by sine R. बहुत सारी चीज लिख सकते हैं, ए म्यू डब्ल्यू टू क्या लिखते हैं अपन, sine I by sine R, जो भी हो। बात समझ में आ रहा है। अब इसको पढ़ने का तरीका देखोगे तो मजा आ जाएगा। बोले अगर मैंने लिखा कि rarer medium to denser medium, तो इसको बोलते हैं पता है refractive index of denser medium with respect to rarer medium. बात समझ में आ रहा है? मतलब क्या हुआ कि डेंसर मीडियम के रिस्पेक्ट में रेयरर मीडियम को ले, डेंसर मीडियम का रेयरर मीडियम के रिस्पेक्ट में कितना डिवेट हो रहा है। या फिर हमने लिखा कि ए म्यू डब्ल्यू, तो यहाँ पे क्या बोलो, म्यू ऑफ वाटर, मतलब refractive index of water with respect to air. बात समझ में आ रहा है? तो ए म्यू डब्ल्यू इनको लिखने का तरीका कैसे होता है, लिखने का तरीका देख लो, mu W by mu A, मतलब A mu W is equal to mu W by mu A. इसका अगर फॉर्मूला बनाऊं तो sine I by sine R. मेरे पास बहुत सारे फॉर्मूले बन सकते हैं। यहाँ पर अगर आपने लिया 1 मीडियम टू 2, तो इसको क्या लिखूंगा मैं, ऐसा mu 2 by mu 1 is equal to sine I by sine R। बेटे इसमें से बहुत सवाल आने वाले हैं। यही जो फॉर्मूला आया मैं अभी कभी एग्जांपल देके दिखा देता हूं। मैंने कहा कि लाइट रे कहाँ हो रहा है, एयर से लेके ग्लास तक ट्रेवल कर रहा है। यहाँ पे सेकंड मीडियम जो आपने रखा है वो ग्लास रखा है। चलो light ray air to denser यहाँ पे बना लिया इसने आई, अब यहाँ पे ऑब्वियसली यहाँ पे बनाएगा आर। मैंने कहा इंसिडेंट रे और नॉर्मल ने मिलके 60 डिग्री का एंगल बनाया, ठीक है क्या, 60 डिग्री का एंगल बनाया, और ये जो रिफ्रैक्टेड रे है और ये कितना बना, 30 डिग्री का एंगल बनाया। तो बताओ यहाँ पे ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा। कुछ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में लिख के दूंगा, इसे नॉर्मल एग्जांपल कर रहे हैं। तो मैंने कहा कि कहां से जा रहा है, एयर से लेके ग्लास तक जा रहा है, ए म्यू डब्ल्यू एयर से लेके ग्लास तक जा रही है। तो क्या लिखेंगे, sine I by sine R, इसका मतलब mu g by mu A is equal to sine 60 by sine 30। बाकी जो भी गिवन कंडीशन होगा वैल्यू पुट अप करके कर सकते हो। यहाँ पर तो आपको पता है ये सब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको दिया हुआ रहेगा, कुछ याद रखनी पड़ेगी, ठीक है। चलो मैं यहाँ बता देता हूँ कि किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मुझे याद रखना है कि म्यू एयर जो है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर, ये 1 होता है, ठीक है। अच्छा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर की अगर आप बात करोगे तो वो होता है 1.33। और बच्चों ओ भाई मेरे यहाँ पर याद करना है, ये तो याद नहीं रहता है, लेकिन आप इसको ऐसा लिख लो 4/3, ये न्यूमेरिकल सॉल्व में बहुत काम आने वाला है। और म्यू ऑफ ग्लास की बात करेंगे तो ग्लास दो तरीका होता है, एक क्राउन ग्लास होता है और एक फ्लिंट ग्लास होता है। हम नॉर्मली लेकर चल रहे हैं कि ये जो होता है 1.52 ले लेता हूँ या 1.5 ले लेते हैं, क्या जा रहा है न्यूमेरिकल आपको न्यूमेरिकल में दिया हुआ रहेगा। <coughs> तो इसको मैंने क्या बोला, या फिर इसको आप लिख लो हमेशा 3/2, न्यूमेरिकल सॉल्व करने में काम आएगा। चलो <coughs> ये तो आपको दिया हुआ रहेगा, लेकिन हम लोग बात जो कर रहे हैं उसके हिसाब से सॉल्व कर रहे हैं ना। तो म्यू जी हमको निकालना है, म्यू ए को मैंने मान लिया 1, जैसा कि अभी मैंने बात करा 1, साइन 60 की वैल्यू होती है आपके √3/2 और साइन 30 की वैल्यू होती है 1/2, 2 से 2 कैंसिल, √3, इसका मतलब 1.732। न्यूमेरिकल कुछ भी तो हो सकता है, ठीक है क्या, गिवन कंडीशन के ऊपर डिपेंड करेगा। अब हमने ये लॉज तो पढ़ लिया है, लेकिन यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल भी हमने देख लिया है। अब हमको ये बात करना है relation between refractive index and velocity या स्पीड ऑफ लाइट। फटाफट देखो, सब समझ में आया होगा आपको। तो फाइनली मेरे पास एक फॉर्मूला आ गया कि 1 mu 2 is equal to sine I by sine R, ये एंगल के रिस्पेक्ट में है, angle of incident and angle of refraction के, या फिर mu 2 by mu 1 ये लिखने का तरीका है भाई मेरे। तो sine I by sine R हो गया, ठीक है क्या। चलो अब यहाँ पे मैंने एक बहुत अच्छा क्वेश्चन लिखा है जो न्यूमेरिकल में काम आने वाला है। यहाँ पे ऐसे एग्जांपल बताते जाऊंगा, लास्ट में सारे क्वेश्चन भी करा दूंगा। मतलब relation between refractive index mu, इसको क्या डिनोट करते हैं, सिंबल है, कांस्टेंट है, यही तो है SNELL'S LAW. क्या बोला मैंने यहाँ पे, कि mu and speed of light, speed of light, कभी स्पीड को मैं वेलोसिटी भी बोल दूंगा तो कोई डरने वाली बात नहीं है। अब what do you mean by speed of light? आपको मालूम है अगर मैं स्पीड ऑफ लाइट की बात करूंगा तो क्या बोलूंगा कि लाइट रे कैसे क्या ट्रेवल करती है। तो यहाँ देख लो एक एग्जांपल से हम लोग बात कर लेते हैं, फिर स्पीड ऑफ लाइट पे बात करेंगे। बोले लाइट रे यहाँ पर क्या हुआ, मैंने यहाँ पे एयर मीडियम ले लिया और यहाँ पे लाइट की स्पीड है आपकी c1, sorry ये जो स्पीड ऑफ लाइट की हम लोग c से डिनोट करते हैं। अब मैंने बोला यहाँ पर कोई मीडियम है, उस मीडियम की जगह आप ले लो वाटर। अब वाटर पे इसकी वेलोसिटी क्या है c2, या फिर इसको कभी कभी मैं बोल दूंगा v, doesn't matter. अब लाइट रे क्या हो रहा है, rarer medium to denser medium अगर आ रहा है तो ये एंगल आई बन गया, ऑब्वियसली are आपका छोटा रहेगा, एक्चुअल पाथ इसका कुछ ऐसा रहेगा। तो क्या बोलता है यहाँ पे, डेविएट तो हो रही ना रास्ते से, मतलब REFRACTION तो हो रहा है ना, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो होगा ना। तो म्यू is equal to कहता है refractive index is equal to velocity in medium 1 upon में वेलोसिटी इन मीडियम 2। क्या काफी है क्या, बात समझ में आ रहा है? इसका मतलब अच्छा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को भी तो आपको डिनोट करना पड़ेगा। क्या आप यहाँ पे मीडियम 1 से लेके मीडियम 2 तक जा रहे हो, मतलब 1 म्यू 2, या मैं लिख देता हूं ए म्यू डब्ल्यू, तो ये क्या हो गया C1 by C2। इसका मतलब यहां पर अगर मैं लिखने जाऊं that means mu W by mu A is equal to C1 by C2। और इसको 1 और 2 के रिस्पेक्ट में बात करना है क्या, तो और मैंने कहा कि 1 म्यू 2 अगर है C1 by C2 तो क्या होगा mu 2 by mu 1 is equal to C1 by C2। ये रिलेशन समझ में आ रहा है क्या? कहाँ पे C1 by, है ना, 1 to 2 गया, mu 2 by mu 1 upon में C1 by C2। ये है मेरा स्पीड ऑफ लाइट। ठीक है, यहाँ पर अगर आप बात करोगे तो स्पीड ऑफ लाइट अगर देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक मीडियम से दूसरे मीडियम तक जाएगा तो इस तरीके से फॉर्मूला रहेगा। यहीं पे एक छोटा सा एग्जांपल मैं बात कर लूं क्या, ऐसे अगर मैंने क्वेश्चन के तौर पे बात करी नहीं, एक रिलेशन और बात कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग बात करेंगे। अरे तो ठीक है, अरे जो भी हो, देखो यहाँ पे एग्जांपल अगर बात करें, मान लिया यहाँ पे एक मीडियम एयर है जिसका म्यू आपको म्यू ए 1 देके रखा है और यहाँ पे 3 into 10 to the power, अभी नहीं, वेलोसिटी की बात कर लेते हैं अपन। वेलोसिटी ऑफ लाइट की अगर हम बात करेंगे तो वेलोसिटी ऑफ लाइट आपके पास मीडियम कितने हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस। तो मैंने बोला कि वेलोसिटी जो गैस में होता है लाइट की सबसे ज्यादा होता है, फिर वेलोसिटी इन लिक्विड में, फिर उसके बाद वेलोसिटी इन सॉलिड में। ये आप याद रखना क्योंकि रेयरर मीडियम पे लाइट की स्पीड बहुत ज्यादा होती है। डेंसर भीड़ भाड़ इलाके हम ही धीरे धीरे चल पाते हैं तो फिर लाइट क्यों नहीं चल पाएगी? ठीक है क्या, लाइट भी तो धीरे ही चलेगी, डेंसर मीडियम पे धीरे, रेयर मीडियम पे तेजी से। चलो अच्छा, हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि यार स्पीड ऑफ लाइट होता क्या है।
और होता है कितना, स्पीड ऑफ लाइट जो है इसको हमने c से डिनोट करा, वो c जो होता है c equal to 3 into 10 to the power 8 metre per second. बच्चों ये स्पीड कोई हलवा नहीं है, बहुत ज्यादा है, मतलब 3 लाख किलोमीटर पर सेकेंड, एक सेकेंड में इतनी ट्रेवल करती है। और बाप रे बाप। चलो इतनी बात हो गई क्या, चलो आगे हम बात कर लेते हैं। अब ये रिलेशन एक होता है वेवलेंथ। अब वेवलेंथ जैसे ही हम लोग बात करें तो बच्चे घबरा जाते हैं, अरे CBSE के हो यार, ये सब छोटी बातों पर थोड़ा डरना आप लोगों को, ठीक है। हम बात करें रिलेशन बिटवीन, मैंने कहा यहाँ पे कि relation between refractive index and wavelength, wavelength of light. भैया आपको बता दूं मैं, लाइट जो होता है क्या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नेचर का होता है क्या? अरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नेचर हमने पहले लाइट के बारे में बहुत सारे लेक्चर्स ले चुके हैं, हम लोग देख लेना एक बार। अच्छा देखो, लाइट की जो हम बात करें वो क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की बात करते हैं। तो what do you mean by wave? ये कुछ ऐसा रहता है, आपको एग्जांपल बता दूं, ठहरे हुए पानी पे कहीं पे नदी के किनारे अपन पत्थर फेंकते हैं क्या, तो लहर उठती है, वही तो है। चलो ये हमने बोला कि यहां से यहां तक एक जो डिस्टेंस रहता है, सक्सेसिव डिस्टेंस, इसको बोलते हैं वेवलेंथ। वेवलेंथ मतलब लैम्बडा, कितना अजीब नाम है ना, लैम्बडा। अच्छा, एक वेव को ट्रेवल करने के लिए कुछ टाइम तो लगेगा ना यार, यहाँ से यहाँ तक। तो आपको दो चीजें याद रखना है, वेवलेंथ एक लेंथ है क्या, और ये ट्रेवल करेगी तो इसके पास वेलोसिटी भी होगी क्या, अरे स्पीड होगी लाइट की। तो चलो यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे एक वर्ड आने वाला है वेवलेंथ, ये लेंथ, ये टाइम पीरियड है, एक वर्ड आएगा फ्रीक्वेंसी, 9th class में पढ़ा होगा कहीं ना कहीं, सुना होगा, ये 1 अपॉन टाइम होता है। चल ठीक है, चलो अगर हम स्पीड की बात करें तो स्पीड का फॉर्मूला बच्चों जैसे आप लोगों को पूछ रहे हैं, डिस्टेंस अपॉन में टाइम होता है क्या, तो स्पीड को मैंने चलो सी से लिख लिया। डिस्टेंस यहाँ पे क्या ट्रेवल कर रहे हैं, लैम्बडा ही ट्रेवल कर रहा है भाई मेरे, ये टी। अच्छा 1 अपॉन टी क्या होता है मेरा फ्रीक्वेंसी क्या, तो c is equal to lambda into frequency. बात ठीक है क्या। तो मैंने अगर कहा कि अगर C1 बराबर लैम्बडा 1 इंटू फ्रीक्वेंसी बात करेंगे, ये ध्यान देने वाली बात है, और C2 बराबर लैम्बडा 2 इंटू फ्रीक्वेंसी। देखो भैया हमारे पास लाइट जो होती है ना वो 7 कलर की होती है, व्हाइट लाइट विबग्योर, और सबकी वेवलेंथ अलग अलग होती है, इसलिए refractive index depend on wavelength. Okay चलो, तो यहाँ पे अगर मैंने बात करा, बोले ये फ्रीक्वेंसी पे क्यों डिपेंड कर रहा है, आपको मैं सारी बात बता दूं, frequency does not change with respect to medium. Medium में ये कोई चेंज नहीं करेगा, लाइट की फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट होता है, बट लैम्बडा चेंज होता है भैया।
चेंज क्यों होता है आपको बता दो। लाइट क्या है, विबग्योर, ठीक है क्या, GYOR, ये होता है कम से कम 3600 एंगस्ट्रॉम। वेवलेंथ की अगर बात करो 36 एंगस्ट्रॉम, और इसका लास्ट वाले का होता है 760, राइट। मेरे को याद है इसलिए मैं बता रहा हूँ, लेकिन होता है वेवलेंथ। चलो यहाँ पे बहुत सारी बातें आपको समझने आने वाली है, प्लीज बस देखते रहो, ठीक है। और ये जो वाई रहता है ना मीन कलर, इसका होता है 5500 एंगस्ट्रॉम। यार ट्रैफिक लाइट में हम लोग लगाते हैं ना रेड कलर, येलो कलर, ठीक है ना, और तीन कलर क्या होता है, ग्रीन कलर। ये कलर ये होती है कि कम रिफ्रैक्ट करता है, कम रिफ्रैक्ट करता है मतलब हमारे आंखों में चुभता है, जल्दी हमें दूर से दिख जाए। अच्छा तो ये सब बकवास क्यों कर रहा हूं मैं? अरे बकवास नहीं कर रहा, काम की चीजें हमारी। तो मैंने बोला कि एक रिलेशन हमने पढ़ा था, कहा गया, ये वाला ही समझ लो, ये वाला ही समझ लो, जो भी है। मैंने बोला mu2 by mu1, या फिर ये क्या है mu2 1 mu2 है क्या, C1 by C2 पढ़ा था। अरे C1 by C2 पढ़ा था क्या? देखो अभी क्या बोलने जा रहा हूं मैं, क्या करने जा रहा हूं। तो मैंने बोला कि ये mu2 by mu1 जो है, ये C1 by C2 जो है, मैं C1 के जगह लिख सकता हूँ लैम्बडा 1 इंटू फ्रीक्वेंसी, और C2 की जगह लिख सकता हूँ lambda 2 into frequency. Frequency does not depend on medium, याद रखना हमेशा ये चीज, कभी ऑब्जेक्टिव में पूछ लेते हैं। तो ये क्या हो गया, mu2 by mu1 is equal to, ये तो ये कट गया, तो फाइनली मेरे पास लैम्बडा 1 बाय लैम्बडा 2। यार यहाँ पे रिलेशन देखो तो इधर 2 नीचे 2, तो refractive index is inversely proportional to the wavelength. मतलब ये बात वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां से एक सवाल बनता है why sky is in blue colour, क्योंकि refractive index is inversely proportional to the wavelength of light. मतलब होगा कि अगर ये कम होगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत ज्यादा रहेगा, लाइट रे बहुत ज्यादा रिफ्रैक्ट कर जाएगी। तो विबग्योर जो शुरू होता है यहाँ पे वेवलेंथ इसका कम होता है, इसलिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वॉयलेट कलर का बहुत ज्यादा होता है जो स्पेस से स्केप कर जाता है। सिमिलरली आपका इंडिगो का होता है, लेकिन ब्लू कलर सफिशिएंट होता है जो पूरे स्पेस को ऑक्यूपाई कर लेता है, और बाकी कलर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम पड़ जाता है, इसलिए वो रिफ्रैक्ट पूरा ऑक्यूपाई नहीं कर पाता है। तो ये रीजन है why sky is in blue colour. अरे इतनी बात ठीक है क्या, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया। अब आपसे अगर बात करें तो हमारे पास फॉर्मूला आ गया कुछ। मैंने बोला फॉर्मूला क्या आया, बोले भैया हम जब लाइट रे एक मीडियम से लेकर दूसरे मीडियम तक जाएंगे तो एक आर हो जाएगा, इधर एक आई हो जाएगा, आर हो जाएगा। मैंने कहा यहाँ पे वेलोसिटी c1 है, यहाँ पे वेलोसिटी c2 है, और यहाँ पे एक फॉर्मूला भी लिख देता हूँ, c1 बराबर लैम्बडा 1 इंटू फ्रीक्वेंसी और c2 बराबर लैम्बडा 2 इंटू फ्रीक्वेंसी। तो फाइनली हमारे पास याद रखने वाली बात ये है, उसके बाद सारे क्वेश्चन देखना यूं चुटकी में सॉल्व कर लोगे, ऐसे नहीं दिमाग लगाना पड़ेगा थोड़ा सा गिवन कंडीशन के अकॉर्डिंग। तो मैंने यह कहा कि कहां से कहां तक गया? अरे मीडियम 1 टू मीडियम 2 गया क्या, तो 1 म्यू 2, जिधर से जा रहे हैं उसको पहले लिखना हमको, जिधर से जा रहे हैं, ठीक है क्या। ऐसा नहीं बच्चे बहुत कंफ्यूजन होते हैं इसमें, इसको पढ़ते कैसे, refractive index of medium 2 with respect to medium 1, उसके रिस्पेक्ट में हम लोग बात कर रहे हैं। अच्छा, एयर से लेके ग्लास से जाएंगे तो refractive index of glass with respect to air, इसके रिस्पेक्ट में कितना रिफ्रैक्ट हो रही है अपने रास्ते से भटक रही है, तुम लोग मत भटकना भैया, हमारा एग्जाम है, ठीक है क्या। तो ये क्या हुआ, इसको हम लिखते हैं एक तो पहला एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ REFRACTION के टर्म्स में। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, आपको म्यू 1 म्यू 2 देके रखेगा, आई देके रखेगा, आर नहीं देके रखा तो क्या, अरे वैल्यू वाइज क्वेश्चन आता है भाई मेरे यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, या फिर C1 by C2 या फिर लैम्बडा 2 बाय लैम्बडा 1, जो आपको देके रखेगा आप वो वहां से कर लेना। और इसको तो पता ही है म्यू 2 बाय म्यू 1 लिखते हैं। एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट, ठीक है, हटाओ इसको। अगर मेरे पास ये फॉर्मूला सारी याद है तो मैं सारे क्वेश्चन आसानी से कर सकता हूँ। मैंने क्वेश्चन 1 लिया, मैंने बोला if glass, मैंने बोला कि इफ, बोले ग्लास की जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू ऑफ जी बराबर अगर 1.5 देकर रखा है, ठीक है ना, what is the speed of light in glass, ठीक है, what is the speed of light in glass when speed in air is 3 into 10 to the power 8 meter per second। ये अभी बताया था, बहुत ज्यादा होता है। बोला भैया कि ग्लास पे, ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको देके रखा है, म्यू जी आपको देके रखा है 1.5। और बोला कि एयर की स्पीड आपको कितनी देके रखी है, स्पीड पे ऊपर डिपेंड है, तो what is the speed of light in glass. अरे तो क्या है यहाँ पे, रे डायग्राम थोड़ा सा बना लो ना यार, इंक खत्म हो गई क्या मेरी। चलो यहाँ देखो, ये हो गया, ये आई हो गया, आर हो गया, मुझे आई की तो जरूरत ही नहीं है यहाँ पे, कहाँ से जा रहा है, चलो मैंने मान लिया एयर से लेके ग्लास तक जा रहा है, डजेंट मैटर, किसी को भी ऊपर नीचे ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, सवाल सॉल्व करके देना आ जाएगा। यहाँ पे C1 बराबर एयर पे कितना 3 into 10 to the power 8 देके रखा है और ग्लास पे हमको C2 नहीं मालूम, ठीक है क्या। तो भैया हमने पढ़ा है ना 1 म्यू 2, नहीं कहाँ से कहाँ से, एयर से लेके कहाँ जा रहे हैं हम लोग ग्लास तक, तो हम कैसे लिखेंगे इसको C1 by C2, मतलब वेलोसिटी इन एयर अपन में वेलोसिटी इन ग्लास। तो इसको लिखते हैं अपन mu g by mu a is equal to C1 कितना है, अरे हमको देकर रखा है 3 into 10 to the power 8 और C2 कितना है नहीं मालूम, इसको मैंने v बोल दिया, चलो C2 ही बोल दिया, ठीक है क्या। अरे ये तो देकर रखा है 1.5 और ये कितना देकर रखा है मुझे 1, ये 3 into 10 to the power 8 अपन में C2 अगर मैं निकालने जाऊँ तो क्या हो जाएगा यहाँ पर सीधे सीधे 3 into 10 to the power 8 upon में 1.5। यार सीधा सीधी बात है, ये 1.5 और 3 इतना तो आता है ना, 1.5 और 1.5 2, ये कितना हो गया, 2 से कट गया, तो C2 बराबर आया 2 into 10⁸ metre पर सेकेंड। कैसे भी सवाल आ जाए आपको बस ये फॉर्मूला याद रखना है, इससे आप सारे सवाल कर सकते हो। लेकिन एक और इंपॉर्टेंट सवाल आता है यहां से, ठीक है क्या, जिसे क्वेश्चन के बारे में बता दूंगा, हाथों हाथ क्वेश्चन भी करेंगे हम लोग और आंसर्स ये थ्योरी भी पढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा देखो एक क्वेश्चन जिसको हम लोग बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी। में इतने बड़े बड़े टर्म में 10th वालों को नहीं उलझाना चाहता है, लेकिन है क्वेश्चन आता है प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी। रिवर्सिबिलिटी गाड़ी ले लिए मैंने रिवर्स, इसका मतलब यहाँ पे ये होता है कि ये देखो नॉर्मल मैंने पहले ही ले लिया, ये हो गया आपका इंसिडेंट, एंगल ऑफ इंसिडेंट। चलो एयर से लेके कहाँ तक गए हम लोग, वाटर ले लिया, पानी में जा रहे हैं, और पानी के नीचे जो रिफ्रैक्टेड रे है मैंने इसके यहाँ पर एक mirror रख दिया। पहले लाइट रे कैसी आ रही है, पहले लाइट रे आ रही है एयर से लेके वाटर तक, या मीडियम 1 से लेके मीडियम 2 तक आ रही है। अब यहाँ पे मैंने रख दिया एक mirror, mirror पड़ा है हमने भाई। क्या होता है, जिस एंगल से आती है क्या उसी एंगल में उसको वापस भेज देती है। तो पहले तो मेरा आई ये था इस रेज के लिए और ये आर मेरा हो गया ये, लेकिन जब mirror से टकराएगी तो क्या होगा, रिफ्लेक्शन, और रिफ्लेक्शन होगा तो इधर के इधर सेम डायरेक्शन उस पाथ को रिपीट कर लेगा। तो देखो पहला केस, लाइट कहाँ जा रही है, light ray air to water जा रही है, तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, A mu W is equal to, अरे साइन वाला एंगल लगाए क्या, sine I by sine R, ठीक है क्या। अच्छा सेकंड केस, अब क्या हो रहा है, लाइट रे कहाँ से जा रही है, लाइट रे थोड़ा शॉर्टकट है, क्या करें देखो ना, टाइम लेंदी हो जाएगा तो तुमको दिक्कत आएगी। देखो एल बराबर अब क्या जा रहा है, वाटर टू एयर जा रहा है क्या, अभी एक में रेयरर टू डेंसर और एक में डेंसर टू रेयरर, तो इसको लिखेंगे डब्ल्यू पहले, जहां से जाएगी वहां पे उसको पहले लिखना है। तो ये क्या हो जाएगा, इसके लिए एंगल ऑफ इंसिडेंट ये काम करने लग जाएगा, अरे इधर से जा रही है ना, तो ये sine R by sine I. तो इसको अब हम एक काम करते हैं, इक्वेशन 2 हो गया, इक्वेशन 1 हो गया, दोनों को हमने मल्टीप्लाई कर दिया, 1 मल्टीप्लाई 2, तो ये A mu W is into W mu A बराबर, पहले इसको लिया sine I by sine R into sine R by sine I, I हो गया, ये खत्म, ये खत्म, खत्म, A mu W into W mu A बराबर 1। इसका मतलब ए म्यू डब्ल्यू को हम लिख सकते हैं 1 अपन में डब्ल्यू मतलब वाटर ऐसा कुछ हो गया क्या भाई? ये मतलब ये हुआ मेरा, इसका मतलब ये हुआ, मतलब बहुत ज्यादा बोल रहा हूँ क्योंकि मतलब है मुझे इससे, न्यूमेरिकल आएगा मेरा। 1 मीडियम से लेकर 2 मीडियम तक गया तो मैं इसको लिखूंगा 2 मीडियम से 1। सवाल ये आता है यहाँ पे, मान लो एक क्वेश्चन है, उसने बोला, बोले refractive index of glass with respect to air is 1.2। Question सुनो ध्यान से, क्वेश्चन है, बोले refractive index of mu of G with respect to air. इसका मतलब कैसे पहले लिखूंगा, ए म्यू जी लिखेंगे क्या? ये पढ़ना तो सिखाया ना मैंने कि अगर ए म्यू जी अगर होगा तो इसको हम लोग पढ़ेंगे refractive index of glass with respect to air, refractive index of glass with respect to air. तो ये क्या हुआ, तो बोले ये तो आपको देके रखा 1.5, तो भैया जी म्यू ए कितना होगा नहीं मालूम, तो ये प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी तो मुझे मालूम है ना, तो मैं बोला ए म्यू जी बराबर 1 अपन में जी म्यू ए होगा क्या? आपको दे के क्या रखना है, ये दे के रखा है, आपको ये निकालना है, तो 1.5 is equal to 1 G mu A, तो ये कितना हो जाएगा भैया, इसको इधर ले आओ, जी म्यू ए बराबर 1 अपन में 1.5, तो ये पॉइंट आया, ये आया आपका 2/3। अरे ठीक है क्या, सारे सवाल इसमें से हमारे बन सकते हैं और हम बना भी सकते हैं। कॉन्सेप्ट क्लियर है, पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करो, एग्जाम बहुत नजदीक है भाई, ठीक है। अच्छा, बहुत सारी बातें हैं यहाँ पे। एक रेक्टेंगुलर स्लैब से क्वेश्चन आता है, क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, refraction through rectangular glass slab. अरे भावना को समझो, राइटिंग मत जाना मेरे, बोलता भी हूं मैं। REFRACTION थ्रू ग्लास स्लैब। अब ग्लास स्लैब की बात करेंगे भैया, यहाँ पे ग्लास स्लैब आपको मालूम है ना, आर पार दिख जाता है, ठीक है क्या। मैंने एक ग्लास स्लैब कुछ इस तरह से ले लिया, यहाँ पे सरफेस इसको S1 बोल दिया, इसको सरफेस S2 बोल दिया। अब लाइट रे कहाँ से कहाँ तक आएगी, पहले से एयर से लेके ग्लास पे आएगी और ग्लास से लेके फिर एयर पे निकल जाएगी, क्या कुछ ऐसा ही होने वाला है, इतना तो समझ में आता है। अब लाइट रे पहले क्या होगा, रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ आएगी, तो सबसे पहले फुर्सत में आप क्या करोगे, नॉर्मल ड्रॉन करोगे। ये नॉर्मल N1 हो गया। डायग्राम भी नहीं अच्छे से बना पा रहा हूँ मैं, कोई नहीं यार, चलो ये हो गया क्या। अच्छा कहाँ से, rarer to denser, then it bend toward normal, ये एंगल आई, ये हो गया हमारा आपका एंगल are. जब ये एयर से के लिए ग्लास तक आई तो टुवर्ड नॉर्मल, लेकिन अब क्या हो रहा है, ग्लास से बाहर जाएगी क्या, तो यहाँ पे आप एक और नॉर्मल ड्रॉन करोगे जिसको हम लोग बोले N2। अच्छा ये क्या हो गया आर, अरे वर्टिकली क्या बोलते हैं, ऑल्टरनेटिंग एंगल बराबर है क्या। अब क्या हुआ, जाना था इस भाई साहब को सीधे, अब जाएगी ये कुछ ऐसे, देखो यहाँ पे ऐसे कुछ जाएगी क्या, ये आपका जो बाहर निकलने वाले रे है तो इसको हम लोग बोलेंगे इमरजेंट रे। ई का मतलब क्या होता है? इमरजेंट रे, जो बाहर निकल गई। अच्छा, ये आपका एक्चुअल पाथ हो गया क्या इस लाइट का, ठीक है, और ये आपका फाइनल रिफ्रैक्टेड पाथ हो गया क्या, फाइनल रिफ्रैक्टेड रे हो गया। भैया आप हमेशा याद रखना ये दोनों पैरेलल रहेगा, ये दोनों क्या रहेगा, पैरेलल रहेगा। यहाँ पे बोलता है सवाल, और ये जो होता है इसको बोल देंगे अपन LS, जिसका नाम है लेटरल शिफ्ट। ये इक्वल डिस्टेंस रहेगा लेटरल शिफ्ट। और इसमें से एक और बात करना है कि एंगल आई बराबर एंगल ई। बेटे यहाँ से तुम्हारे न्यूमेरिकल में यही ऑब्जेक्टिव के सवाल आते हैं कि जब अपन किसी ऑब्लिकली अगर हम इंसिडेंट करेंगे तो एंगल आई बराबर एंगल ई होता है और ये दोनों पैरेलल होते हैं, ठीक है क्या। और आपको तो ये मालूम है ना कि अगर ये अपन कोई रिफ्लेक्टेड रे को, इंसिडेंट रे को परपेंडिकुलर टू सरफेस लेकर आएंगे तो सीधी सीधी पास हो जाएगी। इसका मतलब आई बराबर कितना, जीरो, are बराबर कितना, जीरो। बच्चों कंफ्यूज मत होना, परपेंडिकुलर the surface है, एंगल क्या होता है नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में होता है, यहाँ पे कोई एंगल ही नहीं बन रहा है, जीरो। ये रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब मेरा हो गया। अब रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब हो गया तो हम लोग किसकी बात करने वाले हैं, इसके आगे कुछ एप्लीकेशंस होता है, एप्लीकेशन ऑफ REFRACTION, ठीक है, देखते हैं इसको।